सूपने में दीपक जलना दिखना एक बहुत सूप सपना होता है इस पीच्वल वर्ड में आप सभी का हार्दिक स्वागत है अगर अभी तक आपने इस चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज सस्क्राइब कर लीजिए और अगर यह वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज एक लाइक जरूर करना हम इस अपने क्यों आते हैं इसके पीचे कारण होता है हमारा जो सरीर होता है पंच महाभूत तत्व चिती जल पावगगन समीरा से मिलकर बना हुआ होता है और इसे ही प्रांट शक्ती बोलते हैं प्रांट शक्ती के उपर में आत्मा का वाश होता है जब हम नित्र अवस्ता में होते हैं तो हमारा सरीर सो जाता है परण तो हमारी आत्मा चागरी तवस्ता में होती है हमारी आत्मा के कारण हमारी जो बुत ही जो तीन तरखी होती चेतन और चेतन अतिचेतन जो हमारे द्वारा भूत काल मे केगै कारी जा वर्तमान काल मे हम जो कारी करते हैं उसको जोड़ कर एक समुची ट्फल सौपनफल के माध separates हमसे बताने की कुस्सिस करती है या संकेत देती है कि आने वाला भाविष्ट से हमारा कैसा होगा अगर हम अच्छे कारी करते हैं तो अच्छे सपनफल आते हैं और बुरे कारी करते हैं तो बुरे सपनफल आते हैं तो सपन में दीपक जलाना देखना एक बहुत सपन होता है आने वाले समय में आपके आत्म बल में विद्धी देखने को मिलेगी आपकी आत्म उन्नती होगी आत्म विश्वास बढ़ेगा आपका कारी छेत्रह में उन्नती देखने को मिलेगी नए औसर प्राप्त हो सकते हैं आपको और आयो में भी विद्धी को यहां प्रदेशित करता है तो कुल मिलाकर यह एक बहुत सुप सपना है और इस सुप सपना को और अधिक सकरात्मग बनाने के लिए आपको अपने इस्टर देवी दियोताओं का ध्यान करना चाहिए या गयत्तिरी मंत्र का ध्यान करना चाहिए या सिव जी के पंचाक्षी मंत्र ओम नमस्वाई का ध्यान करना चाहिए ताक इसके सकरात्मग ब्रभाव के जिवन पे अधिक लंबे समय तक बना रहे इस पिजवल और चैनल पे बहुत सारे सपनों का मिनिंग बताये गया है आप प्लीस इस पे विजिट कीजिए और बहुत सारे सपनों का मिनिंग जाने है और उसका लाव उठाईए इश्वर आप सभी को सद बुद्धी दे, सद मार्क पदान करे, धन्यवाद